हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Tatkal education पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस वीडियो में बताएंगे, जो सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट करते हैं। आपके प्रीवियस एग्जाम में कई बार सारे प्रश्न रिपीट कर चुके हैं दोस्तों, इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। इस वीडियो में किस तरह के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे प्रश्न हम लोगों को सामने दिया गया है, देखिए यानी श्रृंखला को पूरा करें। यहाँ पर पाँच सात पाँच नौ पाँच ग्यारह पाँच ये प्रश्नवाचक के चिन्ह पर ये चार ऑप्शन में से कौन सी संख्या भरा जाएगा। और प्रश्न दिया है यानी रक्त जो है ना हृदय से संबंधित है, ठीक उसी प्रकार से वायु यानी ये प्रश्नवाचक के चिन्ह पर ये चार ऑप्शन में से कौन सी शब्द भरा जाएगा। दोस्तों इन सारे प्रश्न का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जो कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों पहला प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों पहला नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए श्रृंखला को पूरा करें। नीचे एक श्रृंखला दिया है, ठीक इस श्रृंखला पर एक प्रश्नवाचक के चिन्ह पर ये चार ऑप्शन में से कौन सी संख्या भरा जाएगा। तो देखिए इसको क्या करेंगे, इस श्रृंखला को ध्यान से देखेंगे ये श्रृंखला किस तरह से चल रहा है। ठीक देखिए यहाँ पर श्रृंखला क्या चल रहा है, यानी पांच पांच लेके आ रहा है सात हो रहा है, सात लेके आ रहा है पांच हो रहा है, फिर पांच लेके आ रहा है नौ हो रहा है, नौ से क्या हो रहा है पांच हो रहा है, पांच लेके आ रहा है ग्यारह, ग्यारह से क्या हो रहा है पांच हो रहा है। फिर एक प्रश्नवाचक चिन्ह पर आपको संख्या बताना है कौन सी होगी। तो देखिए यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से चल रहा है। तो देखिए पांच लेके आ रहा है सात हो रहा है, तो पांच में क्या कर रहा है आपको दो जुड़ रहा है। क्या करें पांच में जब दो जोड़ेंगे तो सात हो जाएगा। अब सात में क्या करेंगे माइनस दो करेंगे तो पांच हो जाएगा और पांच या चार नौ हो जाएगा, यानी प्लस में आपको क्या करेंगे चार जोड़ देंगे। लेकिन इसी तरीके से इसमें क्या करेंगे चार घटा लेंगे, तो क्या करेंगे चार घटा लेते हैं, ठीक माइनस हो गया तो चार हो गया। अब यहाँ पर देखिए पाँच, पाँच लेके हो रहा है ग्यारह, तो छः पाँच ग्यारह यानी छः जोड़ देंगे। लेकिन छः से यहाँ पर क्या करेंगे छः पाँच ग्यारह तो माइनस छः करेंगे। तो देखिए दो चार छः, तो छः के बाद में यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर आखिर इसमें क्या करेंगे इसमें सात प्लस करेंगे। जब सात प्लस प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा यानी बारह, देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा तो सात, सात हो जाएगा और पाँच, सात पाँच जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच दूनी के दस, दो बारह हो गया, कितना हो गया बारह। लेकिन इसमें बारह कहीं दिया है नहीं दिया है, यानी इसका मतलब कि इस तरह से सोल्व नहीं होगा। तो हम आपको आसान यानी सरल भाषा में समझाते हैं किस तरह से सोल्व आपको करना है। देखिए इसमें क्या करेंगे यहाँ पर पाँच को छोड़ देंगे, क्या करेंगे यहाँ पर देखिए यहाँ पर पाँच को छोड़ देते हैं। इसको ध्यान से देखने के बाद में इसमें कुछ दिख रहा है कि देखिए पाँच है, पाँच है, पाँच है, पाँच है, यानी क्या करेंगे पाँच को छोड़ देते हैं। तो पाँच ले क्या करेंगे सात को लेंगे, सात दो कितना होगा है नौ, यानी सात में दो जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, नौ में दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा यानी ग्यारह हो गया। और ग्यारह में क्या करते हैं, दो जोड़ देते हैं। जब ग्यारह में दो जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह में जब हम आपको प्लस दो कर लेंगे, प्लस दो करेंगे तो कितना हो जाएगा, यानी तेरह हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ग्यारह दो तेरह, यानी प्रश्नवाचक के चिन्ह पर कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। तो तेरह देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों दूसरा नंबर प्रश्न है, इसमें दिया कि जो रक्त है ना, रक्त आपको हृदय से संबंधित है, ठीक उसी प्रकार से वायु है ना, यानी ये प्रश्नवाचक के चिन्ह पर यानी चार ऑप्शन में से कौन सी शब्द भरा जाएगा। तो देखिए इसमें क्या दिया है, यहाँ पर आपको रक्त दिया है, क्या दिया है, रक्त, यहाँ पर रक्त दिया, ठीक। रक्त किससे से संबंधित है, तो हृदय से, यानी हृदय से संबंधित है। ठीक उसी प्रकार से वायु को देखेंगे, क्या करेंगे, वायु को देखेंगे। देखिए यहाँ पर देखेंगे कि रक्त जो है ना हृदय से किस प्रकार संबंधित है, तो रक्त, रक्त में क्या होता है, यानी रक्त जो होता है ना हृदय में एकत्रित होता है, यानी रक्त में, यानी रक्त, रक्त जो है ना वो एकत्रित कहाँ होता है, यानी यहाँ पर एकत्रित लिख देंगे, ठीक। देखिए एकत्रित, जो रक्त एकत्रित होता, यानी जो रक्त होता है ना रक्त, वो आपको हृदय में एकत्रित होती है, किसमें, हृदय में, यानी होती है। ठीक उसी प्रकार से जो वायु है ना, यानी वायु, यानी जो वायु है वो कहाँ एकत्रित होती है, तो फेफड़े में। कहाँ होती है, फेफड़े में। यहाँ पर हम आपको फेफड़े लिख लेंगे, क्या करेंगे, फेफड़े, यानी फेफड़े में। तो यहाँ से क्या होगा, एकत्रित लिख देंगे, क्या करेंगे, एकत्रित। देखिए एकत्रित हो गया, यहाँ पर होती है, एकत्रित होती है। अब देखिए यहाँ पर दिया ना कि जो रक्त है ना, रक्त तो आपको हृदय में एकत्रित होती है, ठीक उसी प्रकार से वायु जो है ना वो आपको एकत्रित यानी फेफड़े में होता है। जो वायु है वो एकत्रित कहाँ होते हैं, फेफड़े में होते हैं। तो यानी प्रश्नवाचक चिन्ह पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह पर आपको यानी फेफड़े लिखा जाएगा, क्या हो जाएगा संबंध, फेफड़े। तो फेफड़े देखेंगे किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों तीसरा नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित चित्र में कितने त्रिकोण हैं। देखिए यहाँ पर दिया ना कि इस चित्र में आपको बताना है कि कितने त्रिभुज हैं, ठीक। तो देखिए इसको किस तरह से यानी सोल्व करते हैं, इसको किस तरह से गिनते हैं। देखिए यहाँ पर त्रिभुज कितने दिया है, एक दिया है, दो दिया है, यहाँ पर तीन दिया है, चार दिया है, पांच दिया है, छह दिया है, सात दिया है, आठ दिया है। अभी कितना दिख रहा है, अभी आठ दिख रहा है, ठीक। कितना दिख रहा है, आठ दिख रहा है। लेकिन इसके बाद में फिर देखिए आठ के बाद में अगर इसको एक रखिएगा तो कितना हो गया, इसको एक रखेंगे कितना हो गया, ये नौ हो गया, ठीक। अब उसी तरीके से देखिए नौ के बाद में अगर इसको यहाँ से रखेंगे, नौ एक ई वाला, ठीक, कितना हो गया, दस हो गया। कितना हो गया, दस हो गया। फिर उसके बाद में यहाँ पर देखिए दस के बाद में एक इधर से होगा, एक इधर से हो गया तो एक कितना हो गया, ये ग्यारह हो गया। फिर आपको यहाँ से देखिए, अगर यहाँ से देखेंगे, यहाँ से इधर हो गया, एक इधर हो जाएगा, कितना हो गया, ग्यारह एक बारह हो गया। यहाँ पर कितना हो गया, बारह हो गया। कितना हो गया? बारह हो गया। लेकिन अब देखिए, आप किसी तरह से दिख रहा है इसमें त्रिभुज नहीं दिख रहा है, यानी कुल त्रिभुजों की संख्या कितना हो गई? देखिए, यानी कुल कुल कितने हो गई? कुल बारह त्रिभुज है। कितने त्रिभुज है? बारह त्रिभुज है। तो बारह देखेंगे इसमें किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों चार नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए यदि किसी कूट में यानी ए बी बराबर तेईस एवं सी डी बराबर पैंतालीस हो तो ए डी बराबर क्या होगा, यानी प्रश्नवाचक चिन्ह पर ए डी बराबर क्या लिखा जाएगा। तो देखिए यहाँ पर देखेंगे कि आपको ए बी बराबर क्या लिख रहा है, तेईस लिख रहा है। ए बी बराबर क्या लिख रहा है, तेईस लिख रहा है, और सी डी बराबर यानी पैंतालीस किस प्रकार से लिख रहा है, ठीक उसी प्रकार से ए डी को लिखेंगे। देखिए ए को क्या लिख रहा है, ए को आपको दो लिख रहा है, ए को क्या लिख रहा है, दो लिख रहा है, और आपको बी, बी को क्या लिख रहा है, तीन लिख रहा है। ठीक उसी प्रकार से देखिए सी, सी को क्या लिख रहा है, चार लिख रहा है, और डी को क्या लिख रहा है, पांच लिख रहा है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर ए डी को लिखेंगे, ए, ए को क्या लिखेंगे, ए। देखिए इसी में आपको आंसर दिया हुआ है, ए डी का मान इसी में आपको दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर क्या देखेंगे, यहाँ पर आपको दिया है ना, देखिए ए, ए का मान कितना दिया है, दो दिया है, तो ए का मान क्या रख लेंगे, यहाँ पर दो रख लेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर देखिए डी, डी का मान कितना दिया है, तो डी का मान आपको देखिए यहाँ से दिया है, ठीक, डी का मान कितना दिया, पाँच दिया है, तो कितना दिया, पाँच दिया है, ये कितना हो गया, यानी पच्चीस हो गया। कितना हो गया, ए डी का मान कितना हो गया, पच्चीस हो गया। तो पच्चीस देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों पांच नंबर प्रश्न है, इसमें देख कि निम्नलिखित प्रश्नों में असंगत को ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर क्या दिए, असंगत पूछा है, यानी कलाई है, कोहनी है, यानी घुटना है और कंधा है। इस चारों में से कौन सी आपको जो असंगत है, यानी तीन एक समान है, एक आपका अलग है। तो देखिए अब इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि इसको क्या करेंगे, ध्यान से देखेंगे। इसको ध्यान से देखने के बाद में क्या दिख रहा है, कलाई। कलाई आपको कहाँ आते हैं, हाथ की, यानी कलाई कहाँ आते हैं, हाथ में आता है। केहुनी कहाँ होते हैं, हाथ में, यानी कंधा कहाँ होती है, हाथ के भाग है। देखिए अब इसको क्या देखेंगे, देखिए आपको कलाई हो गया, कलाई उसको लिख लेते हैं, ठीक। देखिए कलाई हो गया और कलाई के बाद में केहुनी हो गया, और केहुनी के बाद में आपको यहाँ से क्या हो गया, यहाँ से केहुनी के बाद में क्या हो जाएगा यहाँ पर, यानी कंधा हो गया। देखिए ये आपको केहुनी, कंधा और आपको कलाई, ये तीनों क्या हो गया, तीनों किसका भाग है, यानी तीनों किसका भाग है, तीनों हाथ, यानी तीनों हाथ के, यानी हाथ के भाग है। यहाँ पर भाग रख लेंगे, ठीक, हाथ के भाग हैं। यहाँ पर तीनों क्या है, हाथ के, यानी कलाई, केहुनी, यानी कंधा, तीनों क्या है, तीनों आपको हाथ के भाग है। क्या है, हाथ के भाग है। लेकिन आपको पूछा है असंगत ना, असंगत यानी तीनों एक समान है, यानी हाथ के भाग है। लेकिन यहाँ पर घुटना दिया है, क्या दिया है यहाँ पर, देखिए यहाँ पर आपको घुटना दिया है, तो घुटना किसका भाग है, घुटना किसका भाग है, तो घुटना आपको पैर में, यानी घुटना कहाँ होता है, पैर में, यानी पैर का भाग है। घुटना क्या है, पैर का भाग है। यानी यानी पूछा ना कि असंगत, असंगत आपको ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, घुटना हो जाएगा। तो घुटना देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों छह नंबर प्रश्न है, इसमें दिया कि यदि निम्नलिखित शब्दों को सार्थक क्रम में रखा जाए तो एक तर्क संगत क्रम बनेगा। देखिए यहाँ पर क्या पूछा है, यहाँ पर आपको पूछा ना कि सार्थक क्रम में रखा जाए तो एक तर्क संगत बनेगा। ठीक, क्या बनेगा, तर्क संगत बनेगा और सार्थक क्रम में रखने पर। देखिए अब इसको क्या क्या देखेंगे कि एक से जो पांच तक आपको संख्या दिया है, जो एक से पांच तक शब्द दिया है, उसको ध्यान से देखेंगे वो क्या बोल रहा है। ठीक, देखिए यहाँ पर ए में क्या दिया है, सजा दिया है, दूसरा में क्या दिया है, जेल दिया है, तीसरा में गिरफ्तार दिया है, और चौथा में क्या दिया है, अपराध, और पांचवा में अन्याय दिया है। यानी इसको पांचों को देखने के बाद में क्या दिख रहा है, यानी पांचों को देखने के बाद में यानी इसका मतलब कि जेल, सजा, गिरफ्तार, अपराध, न्याय, यानी ये एक आपको चोर की बात कर रहा है। क्या कर रहा है, चोर की बात कर रहा है। तो चोर को बात कर रहा है तो हम उसी में सोचेंगे, क्या करेंगे, चोर के बारे में ही सोचेंगे। देखिए तो चोर के बारे में सोचेंगे तो क्या होता है, पहले इसमें क्या होगा, पहले कोई अपराध करेगा तभी तो आपको जेल में चाहे कुछ ही जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या होगा, पहले अपराध करेगा, क्या करेगा, पहले अपराध करेगा, ये क्या कर रहा है, अपराध करेगा। तो मान लीजिए यहाँ पर हम चार रख लेते हैं, पहले क्या हो गया, अपराध हो गया, वो अपराध करेगा, अपराध करने के बाद में देखिए पहले अपराध करेगा, फिर उसके बाद में क्या करेगा, गिरफ्तार हो जाएगा। जब अपराध करेगा तो गिरफ्तार हो जाएगा, तो गिरफ्तार कितने पाए, तीन पर। फिर उसके बाद में गिरफ्तार के बाद में न्याय मिलेगा उसको, क्या मिलेगा, न्याय मिलेगा, यानी चोर की बात कर रहा है उसको न्याय मिलेगा, तो न्याय पांच में दिया है। फिर उसके बाद में क्या दिए यहाँ पर, फिर क्या होगा, सजा होगा, क्या होगा, सजा होगा, यानी सजा कितना में दिया है, एक में दिया है। फिर उसके बाद में क्या दिया है, जेल जाएगा, फिर क्या करेगा, जेल में, तो जेल आपको दो में दिया है। देखिए यहाँ पर एक बार फिर से समझिए, इसमें क्या बोल रहा है, देखिए सार्थक क्रम में यानी अर्थसंगत आपको क्रम बनाना है। देखिए तर्कसंगत में यानी इसको पांचों को देखने के बाद में जिस तरह का ये दिख रहा है उसी तरह से आपको बताना है। देखिए यहाँ पर इस चोर का बात कर रहा है, इसमें अपराधी का बात कर रहा है, तो चोर की बात कर रहा है। देखिए यहाँ पर दिया क्या है, यहाँ पर दिया है कि पहले अपराध करेगा, फिर उसके बाद में उसको गिरफ्तार किया जाएगा, गिरफ्तार के बाद में उसको न्याय दिया जाएगा, न्याय के बाद में उसको सजा दिया जाएगा, सजा के बाद में उसको जेल में डाला जाएगा। यानी देखिए क्या हो गया, तो चार तीन पाँच एक दो, यानी देखेंगे कि आपको जो तैतालीस पाँच सौ बारह दिया है ना, वो किस ऑप्शन में दिया है, यानी तैतालीस पाँच सौ बारह, तैतालीस पाँच सौ बारह, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों सात नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि राम अपने घर से दस मीटर दक्षिण में चलता है। कहाँ चलता है, दक्षिण में। लेकिन इसे पर क्या करेंगे, एक डायग्राम बना लेंगे। देखिए ये आपको पूर्व होता है, ये आपको पश्चिम होता है, और ऊपर में आपको उत्तर होता है, नीचे आपको दक्षिण होता है। देखिए अब इसमें क्या पूछा है, राम अपने घर से दस किलोमीटर किधर चलता है, दक्षिण की तरफ। दक्षिण किधर है, दक्षिण आपको यहाँ से देखिए, यहाँ से चलाएंगे आपको नीचे की तरफ, कितना है, दस किलोमीटर है। फिर उसके बाद में आगे दिया है, आगे आपको क्या दे कि फिर बाएं मुड़कर 25 किलोमीटर चलता है। किधर मुड़ता है? बाएं, तो बाएं आपको इधर होता है, ठीक। इसको 25 किलोमीटर मुड़ता है, कितना? 25 किलोमीटर मुड़कर चलता है। फिर वह बाएं यानी फिर वह बाएं मुड़कर 40 किलोमीटर चलता है, फिर वह बाएं मुड़ता है तो बाएं आपको ऊपर में हो जाएगा। वो कितना चलता है? 40 किलोमीटर चलता है। कितना चलता है? 40 किलोमीटर चलता है, ठीक। उसके बाद यानी उसके बाद दाहिने मुड़कर 5 किलोमीटर चलता है। दाहिने मुड़ता है, अब किधर मुड़ेगा? दाहिने, तो दाहिने इधर मुड़ेगा। कितना चलता है? 5 किलोमीटर चलता है। कितना चलता है? 5 किलोमीटर चलकर स्कूल पहुंच जाता है। उसका स्कूल उसके घर से किस दिशा में है? पूछा है कि उसका जो स्कूल है ना उसके घर से किस दिशा में है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ पर क्या दिए, यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ गया। यानी यहाँ पर देख लीजिए आपको डायग्राम में, डायग्राम में यानी यहाँ से आपको इधर गया, ठीक, इधर, फिर इधर, फिर इधर, फिर इधर, यानी किसमें दिख रहा है? देखिए ये आपको उत्तर में दिख रहा है और पूर्व में दिख रहा है, यानी उत्तर पूर्व में। उस पूछा क्या है, यानी उसके घर से किस दिशा में उसका स्कूल है, यानी पूर्व पश्चिम, यानी यानी उत्तर पूर्व, क्या इसमें यहाँ पर उत्तर पूर्व यानी क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा और आपको पूर्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उत्तर पूर्व। तो उत्तर पूर्व देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी उत्तर पूर्व किस ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों आठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए यदि P यानी P भागा को निर्दिष्ट करता है और यहाँ पर आपको Q, Q जो दिया है ना वो गुना को R प्लस को S और S माइनस को निर्दिष्ट करता है, तो यहाँ पर एक समीकरण दिया, ठीक, इस समीकरण बराबर यानी समीकरण को सोल्व करने के लिए आपको कौन सी यानी संख्या को देखिए रखते हैं। इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर समीकरण को सोल्व करना है। क्या करना है, समीकरण को सही बनाने के लिए क्या करेंगे, इसको चिन्ह को बदलेंगे। देखिए यहाँ पर क्या देखिए बारह, यहाँ पर बारह लिखा है, लेकिन क्यू को क्या लिख रहा है, क्यू को गुना लिख रहा है, तो क्यू के जगह पर क्या रख लेंगे, गुना कर रख लेंगे। फिर आपको दिया है पी को क्या दिखा है, भागा, पी को क्या लिख रहे है, भागा, तो पी के जगह पर भागा रख लेंगे। फिर उसके बाद में दिया है ना कि आर, आर को क्या लिखा है, आर को प्लस लिखा है, आर कहाँ दिया है, यहाँ पर, इसको हम प्लस रख लेंगे। फिर उसके बाद में आगे दिया है कि एस, एस को माइनस लिखा है, एस कहाँ दिया है आपको, एस कहाँ दिया है, देखिए यहाँ एस दिया है, ठीक, एस आपको यहाँ पर दिया तो इसको हम माइनस रख लेंगे। अब देखिए आप समीकरणों को सोल्व करेंगे क्योंकि आपको चिन्ह हम बदल दिए। अब यहाँ पर कितना हो गया, बारह हो गया, बारह गुने कितना हो गया, पंद्रह, फिर भागा कितना हो गया, तीन, फिर प्लस कितना हो गया, चार, फिर माइनस कितना हो गया, छः, बराबर प्रश्नवाचक चिन्ह। देखिए अब इसको क्या करते हैं, तीन चौक यानी तीन पाँचे पंद्रह, इसको क्या करते हैं, भाग कर लेंगे। जब भाग कर लेंगे तो बारह पाँचे कितना होता है, साठ होता है। यहाँ पर कितना हो गया, साठ हो गया, ठीक। फिर आपको प्लस हो गया, प्लस में कितना दिया है, चार दिया है, फिर माइनस कितना दिया है, छः दिया है। अब इसको क्या करेंगे, माइनस प्लस माइनस हो गया। देखिए छः, छः में से जब चार घटा लेंगे, नहीं चार में से जब छः घटाएंगे तो माइनस दो बचेगा। कितना बचेगा? माइनस दो। देखिए आपको यहाँ बताते हैं, यहाँ पर साठ हो गया, ठीक साठ, और साठ प्लस हो जाएगा और माइनस दो हो जाएगा, क्योंकि माइनस में से प्लस यानी प्लस माइनस में से माइनस घटाएंगे, जब आपको माइनस बड़ा हो गया तो माइनस हो जाएगा, ठीक, तो माइनस दो हो गया, कितना हो गया? माइनस दो। तो जब साठ में से फिर दो घटाएंगे, साठ में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा? अंठावन बचेगा। कितना बचेगा? अंठावन। तो प्रश्नवाचक के चिन्ह पर कितना हो जाएगा? अंठावन हो जाएगा। तो अंठावन देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों नौ नंबर प्रश्न है, इसमें दिया है कि प्रकाश गीता से लंबा है। प्रकाश जो है ना वो गीता से लंबा है। देखिए यहाँ पर क्या रखते हैं, यहाँ पर एक इस तरह से डायग्राम बनाते हैं, ठीक। यहाँ पर पूछा क्या है, प्रकाश जो है ना वो गीता से लंबा है। तो मान लीजिए ये इसको हम क्या रखते हैं, पी यानी प्रकाश हो गया, ठीक। प्रकाश जो है ना वो गीता से लंबा है, तो मान लीजिए यहाँ पर हम जी रख लेते हैं, यानी गीता, गीता से लंबा है, ये ठीक हो गया। फिर उसके बाद में देखिए अमर प्रमोद से लंबा है, जो अमर है ना तो मान लीजिए इसको हम अमर रख लेते हैं। अमर जो है ना वो प्रमोद से लंबा है, किससे? प्रमोद से। तो यहाँ पर क्या रखते हैं, प्रमोद हो जाता है, ठीक। इसमें क्या हो गया, प्रमोद हो गया। ये जो प्रमोद है ना वो अमर से छोटा हो गया। यहाँ पर हो गया ना कि प्रमोद यानी अमर प्रमोद से लंबा है, अमर जो है ना वो प्रमोद से लंबा है, लेकिन गीता से छोटा है। गीता से कौन छोटा है? प्रमोद छोटा है। गीता से कौन छोटा है? प्रमोद छोटा है, और आपको अमर भी छोटा है, छोटा है। तो सबसे छोटा पूछा है कि कौन है, तो सबसे छोटा कौन दिख रहा है? देखिए यहाँ पर सबसे छोटा क्या दिख रहा है, तो सबसे छोटा ये अमर हो गया, ये गीता हो गया, ये यानी यहाँ पर प्रमो यानी क्या हो गया, प्रकाश हो गया, गीता हो गया, अमर हो गया, फिर उसके बाद में प्रमोद हो गया। तो सबसे छोटा क्या दिख रहा है? प्रमोद दिख रहा है। सबसे छोटा कौन है? प्रमोद। यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे यानी सबसे यानी सबसे छोटा, सबसे छोटा कौन है? प्रमोद है। सबसे छोटा कौन है? प्रमोद है। तो प्रमोद देखेंगे किस ऑप्शन में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर आपको ये सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों दस नंबर प्रश्न है, इसमें देख यदि यानी ई ए आर टी एच शब्द को यानी Q P M Z S लिखा के रूप में कोडित किया जाता है तो उसी कोड में यानी H E A R T को कैसे लिखे जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या दिए, यहाँ पर आपको देखेंगे कि जो आपको इतना लिखा है ना ई ए आर टी एच, आपको क्यू पी एम जेड किस प्रकार से लिखा है, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर आपको H E A R T को लिखेंगे, ठीक। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, एच लिखा है, क्या लिखा है यहाँ पर, ई लिखा है, पहले इसको रख लेंगे, ठीक। ई ए आर टी एच, इसको किस प्रकार लिखा है, तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, इसको क्यू लिखा है, फिर इसको क्या लिखा है, पी लिखा है, फिर उसके लिए क्या लिखा है, एम लिखा है, फिर जेड लिखा है, फिर एस लिखा है। ये किस प्रकार लिखा है, ठीक उसी प्रकार से लिख लेंगे, इसी उसी प्रकार इसको भी रखेंगे। देखिए यहाँ पर आपको इसी में आपको इसका भी आंसर छुपा है। देखिए यहाँ पर इसका आंसर जो है ना इसी में छुपा हुआ है, क्योंकि देख लीजिए यहाँ पर क्या देख लेंगे, एस हो गया, फिर ई हो गया, फिर ए हो गया, फिर आर हो गया, फिर टी हो गया। अब देखिए यहाँ पर क्या दिए, यानी इसको जो है ना इसको किस प्रकार से लिखा है, ठीक उसी प्रकार से इसको लिखेंगे ना। तो यहाँ पर क्या दिए, इसका जो आंसर देखिए ई वाला जो इतना लिखा है ना, ई वाला, यानी इसका जो है ना, यानी इसका आंसर इसी में आपको दिया हुआ है। देखिए एच, एच कितने पाए, तो एच का एस लिखा है, एच को क्या लिखा है, एस लिखा है। उसी तरीके से देखिए आपको ई, ई को क्या लिखा है, ई को आपको देखिए क्यू लिखा है, तो क्यू रख लेंगे। फिर आपको ए दिया है, ए को क्या लिखा है, पी लिखा है, तो हम पी लिख लेंगे। ए आर को क्या लिखा है, एम लिखा है, तो एम रख लेंगे। टी को क्या लिखा है, जेड लिखा है। देखिए आपको क्या लिखा गया, एच को क्या लिखा गया, तो S Q P M Z, S Q P M Z देखेंगे किस ऑप्शन में है, एस क्यू पी यानी एम जेड, यानी एम जेड होना चाहिए। क्या हो गया, एम जेड, यानी option number C, option number C आपका सही हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरह से समझ पाए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक जय हिंद दोस्तों।